Hello friends, welcome back to our channel Tec Civil. दोस्तों, आज मैं आपको नया साइट पे ले आया हूँ। यहाँ आप देख रहे हैं, ये मैं आपको एक साइट दिखा रहा हूँ। ये फ्रंट आप देख रहे हैं, ये तीस फीट का इस बिल्डिंग का फ्रंट है और जो इसकी गहराई है दोस्तों ये साठ फीट की है, यानी टोटल अट्ठारह सौ स्क्वायर फीट में ये बिल्डिंग बनाया जा रहा है और ये ग्राउंड प्लस टू फ्लोर और इसमें बनाया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को मेरा मेन लाने का मकसद ये था कि अगर आप भी अपना घर बनवाना चाहते हैं दो मंजिल या तीन मंजिल का, तो मोटा मोटी आप इस वीडियो के आधार पे अपना पिलर का डिज़ाइन कर दे सकते हैं, कितना साइज़ का आपको पिलर देना है, उसमें सरिया कितना यूज करना है और पिलर का जो कंप्लीट डिटेल इसमें बताऊंगा, साथ ही फाउंडेशन के बारे में बताऊंगा। तो आप ये वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको अपना भी घर बनाने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कॉलम और बीम का जो हम डिज़ाइन करते हैं दोस्तों, ये मेनली डिपेंड करता है हमारा कॉलम से कॉलम के बीच की कितनी दूरी है और साथ ही उस पर बिल्डिंग का जो लोड है वो कितना है और हमारा जो सॉयल है जिस मिट्टी पे हम घर बना रहे हैं उसकी कैपेसिटी कितनी है, बियरिंग कैपेसिटी। तो इस पे हम डिज़ाइन करते हैं अपने कॉलम को। लेकिन यहाँ मैं आम भाषा में जैसे जनरली अपना घर हमें बनाना है तो उसके लिए आपको बता दूँ कि पहले के टाइम में हम देखते थे कि हमारे ठेकेदार मिस्त्री नौ बाई नौ का पिलर तैयार कर देते थे, चार सरिया बारह एम एम का या सोलह एम एम का यूज कर लेते थे और वो काफ़ी होता था हमारे लिए। लेकिन वो दोस्तों नौ बाई नौ इंच का पिलर अब ख़त्म हो चुका है। अब मेनली जो हम यूज करते हैं ये नौ बाई बारह का या फिर बारह बाई अट्ठारह का, नौ बाई पंद्रह का पिलर यूज करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको वही चीज़ डिटेल में समझाऊंगा कि करीबन आपको दो हज़ार स्क्वायर फीट, तीन हज़ार स्क्वायर फीट या दो, दो से तीन मंजिल का मकान बनाते हैं तो आपको कम से कम कितना बड़ा पिलर रखना है और उसमें कितने सरिये यूज करने हैं, रिंग का साइज़ क्या देना है। और नेक्स्ट वीडियो में आपको कोशिश करूंगा बताऊंगा उसके बीम के डिटेल के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे पिलर यूज किया गया है दोस्तों, ये करीबन पंद्रह फीट के दूरी पे दिया गया है, पंद्रह से बीस फीट की दूरी पे दिया गया है। आ, दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप जब भी अपने घर का डिज़ाइन करें तो आप कोशिश करें कि आपके पिलर से पिलर की जो दूरी है वो पंद्रह फीट से ज़्यादा ना हो। अगर किसी मजबूरीवश आप बीच में नहीं चाहते हैं कि आपका पिलर बीच में आए तो आप उस पिलर को फिर बीस से पच्चीस फीट तक देते हैं, तो उस केस में हमारा बीम का गहराई है वो बढ़ जाता है, पिलर का साइज़ बढ़ जाता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, आप देख रहे हैं यहाँ पे जो ये पिलर आपको दिखाई दे रहा है अठारह इंच इसकी चौड़ाई यहाँ पे दी गई है और इसका जो सामने फ्रंट जो है ये बारह इंच का यहाँ पे फ्रंट दिया गया है।
इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे सोल बीस एम एम का चार सरिया चारों कोनों पे यूज किया गया है और इसके बीच में चार सरिया जो दिया गया है वो आपको यहाँ पे सोलह एम एम का चार सरिया दिया गया है। और इसमें जो रिंग यूज किया जा रहा है वो आठ एम एम का रिंग यूज किया जा रहा है और दो रिंग के बीच की जो दूरी दी गई है ये छः से सात इंच की दूरी दी गई है। तो इसका डिटेल में मैं यहाँ पे फाउंडेशन का भी डिटेल दिखा रहा हूँ कि आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे फुटिंग दिया गया है, इसका जो गड्ढा खोदा गया है, इतने बड़े कॉलम के लिए जो हम गड्ढा देते हैं दोस्तों वो करीब चार बाई चार फीट का हमारा गड्ढा होना चाहिए। और जो इसकी गहराई होनी चाहिए दोस्तों हमारे प्लिंथ लेवल से जहां हमारा ग्राउंड फ्लोर आता है वहां उससे कम से कम चार फीट गहरी ज़रूर होनी चाहिए। और इसमें जो फुटिंग दिया गया है आप देख रहे हैं टेपर्ड फुटिंग आजकल दिया जाता है ताकि भूकंप रोधी इस तरह के फुटिंग को माना जाता है। आ, और आप यहाँ देख सकते हैं कि उसमें जो फुटिंग का के लिए जो सरिया यूज किया गया है वो दस एम एम का कम से कम आपको सरिया यूज करना है और जो दो सरियों के बीच की दूरी रखनी है वो पाँच से छः इंच की रखनी है। वहीं आपको आगे दिखा दूं तो यहाँ आप देख सकते हैं जो ये पिलर आपको दिखाई दे रहा है, जो इसमें पिलर यूज किया गया है, तीन तरह के पिलर यूज किए गए हैं। बारह बाई अठारह का यहाँ पे पिलर दिया गया है। अब अगला जो ये आप पिलर दिख रहे हैं यहाँ पे ये नौ बाई अठारह का पिलर यूज किया गया है और साथ ही एक और इसमें पिलर यूज किया गया है जो नौ बाई पंद्रह इंच का दिया गया है। दोस्तों ये पिलर जो है जो नौ बाई पंद्रह इंच का, नौ बाई अठारह इंच का, बारह बाई अठारह इंच का, ये कॉलम के दूरी के हिसाब से दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि हमारा जो फ्रंट है ये तीस फीट का है। तीस फीट के दूरी पे जो हमारा यानी ए, एक इस कोने पे, दूसरा आप वहाँ देख रहे हैं दूसरे कोने पे जो पिलर दिया गया है ये बारह इंच बाई अठारह इंच का पिलर दिया गया है। और इसमें जो सरिया यूज किया गया है मैं आपको पहले बताया कि बीस एम एम के यहाँ पे चार सरिया कोनों कोनों पे यूज किया गया है और सोलह एम एम का चार सरिया उसके सेंटर में यूज किया गया है। और आप जो बीच में यहाँ पे आप नेक्स्ट पिलर देख रहे हैं ये नौ बाई पंद्रह इंच का दिया गया है। इसमें भी चार सरिया जो है यहाँ पे बीस एम एम का यूज किया गया है और बीच में यहाँ पे जो दो सरिया यूज किया गया है वो सोलह एम एम का यूज किया गया है। रिंग जो है आप देख सकते हैं रिंग के बीच की दूरी यहाँ पे छः से सात इंच की दी गई है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपका कॉलम से कॉलम के बीच की दूरी बीस से पच्चीस फीट की आ रही है तो आप कोशिश करें कि बारह बाई अट्ठारह का पिलर यूज करने का। वहीं आपके दो पिलर के बीच की दूरी पंद्रह से बीस फीट की है तो आप नौ इंच बाई अठारह इंच का पिलर दे सकते हैं। और अगर आपका पिलर से पिलर की दूरी पंद्रह फीट से कम होता है, बारह फीट से लेके पंद्रह फीट तक, तो आप उस केस में वहाँ पे नौ बाई बारह या नौ बाई पंद्रह इंच का यहाँ पे पिलर यूज कर सकते हैं और उसमें आप सोलह एम एम का छः सरिया यूज कर सकते हैं या फिर बीस एम एम का चार सरिया कोनों पे यूज कर सकते हैं और दो सरिया आप सेंटर में यूज कर सकते हैं। रिंग की जो दूरी है आप पाँच से छः इंच की रिंग, रिंग की दूरी दे सकते हैं।